What is that exactly?
Hey what's up traders, welcome back to the channel and hope you are doing very well as always. दोस्तों आप सभी को पता है हम पिछले सात से आठ वीकेंड्स को देखते हुए आ रहे हैं, ठीक है। मैं तो कुछ ज़्यादा ही वीकेंड को अब तक देख चुका हूं, लेकिन आप भी लगभग पाँच से सात वीकेंड को तो देख ही चुके होंगे कि हर वीकेंड पर मार्केट लगभग आठ से लेकर पंद्रह परसेंट के बीच में डाउन देखने को मिलता है। यानी बीटीसी की जो प्राइस है हमें लगभग सात से लेकर ग्यारह बारह परसेंट के बीच में डाउन देखने को मिलती है। लेकिन इस वीकेंड पर कुछ उल्टा हुआ है, आज सैटरडे है और बिटकॉइन की प्राइस है जो हमें अच्छी खासी आठ से लेकर नौ परसेंट के बीच में ग्रोथ दिखा रही है। लेकिन हालांकि जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, अब हो सकता है जब मैं इस वीडियो को अपलोड करूं उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाए। हर क्रिएटर इस चीज को अच्छे से जानता है और प्लीज इसको थोड़ा सा आप इग्नोर कर दिया करो। कई लोग मुझे कमेंट करके बोलते हैं कि भाई इतना तो यार लेट अपलोड करता है, और एक दीदी तो मुझे ट्रोल भी कर रही थी। तो दीदी अगर आप क्रिएटर हो तो आपको ये पता होगा टाइम लगता है, ठीक है, और पता नहीं होता कि वीडियो एग्जैक्ट कब लाइव होगा, तो इसको थोड़ा सा देख लिया करो। अभी बीटीसी लगभग 34 प्लस पर ट्रेड कर रहा है, थोड़ा सा डाउन चल रहा है, हालांकि इतना चलता है। और मार्केट से जितनी नेगेटिव अपडेट निकल के आ रही है, वो चाहे बीएनबी से रिलेटेड हो, मतलब कि जो बाइनेंस एक्सचेंज है आपको पता ही है उनका क्या भी पंगा चल रहा है बहुत सारे देशों से, ठीक है, तो वो नेगेटिव अपडेट हो। इसके अलावा बहुत सारी पॉजिटिव अपडेट्स भी अभी निकल के आ रही है, तो उसका असर हमें डायरेक्टली मार्केट पर देखने को मिल रहा है। बीटीसी की प्राइस जब उठती है, इसकी वजह से जितने भी अल्ट कॉइन्स है वो ऑटोमेटिकली फिर उठ जाते हैं। आप देख सकते हो जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं, ओवरऑल क्रिप्टो मार्केट की मार्केट कैप भी लगभग पांच से छह परसेंट के बीच में हमें इंक्रीमेंट दिखा रही है। और जैसा आप देख ही सकते हो अभी बिटकॉइन जो है लगभग चार से पांच परसेंट के बीच में अच्छी खासी बढ़त दिखा रहा है, लेकिन थोड़ी देर पहले ये लगभग आठ परसेंट तक हमें बढ़त दिखा रहा था। इथेरियम भी लगभग इतना ही आठ नौ परसेंट के बीच में अप चल रहा है, और जो डॉज कॉइन है वो भी लगभग तीन परसेंट के आसपास हमें अप देखने को मिल रहा है। यानी इसकी जो प्राइस है लगभग मोटा मोटा हम कह सकते हैं तीन परसेंट के इंक्रीमेंट दिखा रही है। ओवरऑल क्रिप्टो मार्केट अभी उठ चुका है, लेकिन कल संडे है, अभी भी एक दिन बाकी है, तो मार्केट अभी किस तरफ करवट लेगा यह हमें देखना जरूरी है, ठीक है। पहले हम बात करेंगे डॉज कॉइन के ऊपर, फिर बात करेंगे कि अभी बेबी कॉइन जो है, ठीक है, बेबी डॉज कॉइन है, उसके बारे में मेन स्ट्रीम मीडिया किस तरीके की रिपोर्ट छाप रही है या किस तरीके की अपडेट्स दे रही है, उनके ऊपर हम थोड़ा सा चर्चा करेंगे। और मैं आपको बताऊंगा should you invest in baby Dogecoin, और इसके अलावा जो इसका एक अच्छा अल्टरनेटिव होगा, ठीक है, मतलब अल्टरनेटिव तो क्या, इसके अलावा आप इस चीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो जरूर से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अभी हम बात करते हैं इलॉन मस्क के ट्वीट के बारे में। आप सभी को पता है मार्केट अभी डाउन चल रहा था कल तक, और डॉज कॉइन को थोड़ा सा सपोर्ट करने के लिए, डॉज कॉइन की प्राइस को उठाने के लिए इलॉन मस्क ने कल डॉज कॉइन के ऊपर थोड़े से हल्के फुल्के ट्वीट किए थे। और ट्वीट वगैरह तो आई थिंक आप में से सभी लोगों ने अब तक देख लिए होंगे। इलॉन मस्क का जो रिसेंट ट्वीट आया था ट्वेंटी टू आवर्स इसको अब तक हो चुके हैं। मेरा जो दूसरा चैनल है एस डी बी क्रिप्टो, जिस पर मैं छोटे छोटे वीडियोस अपलोड करता हूं, उस पर मैंने इसके ऊपर भी एक वीडियो बना के उस चैनल पर मैंने अपलोड कर दिया था सुबह ही। तो आई थिंक आप में से बहुत सारे लोगों ने उसको अब तक देख लिया होगा। और जिन भी लोगों ने अब तक उस चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है, एक अल्टरनेटिव चैनल है भाई हमारा, अगर इन फ्यूचर इस चैनल के साथ कुछ भी भगवान ना करे हो जाता है तो वो हमारे पास एक ऑप्शन बचेगा, आप सभी के साथ मैं जुड़ सकूं उससे, ठीक है। तो इसमें बेसिकली एक मीम शेयर की गई थी और आप देख सकते हो वही डिस्ट्रक्टिव मैन वाली ईमेल है।
जिसमें जो महिला है वो अपने में मस्त हो रखी है और ये जो बंदा है वो बेचारा अपनी Trading में घुला हुआ है, ठीक है, मतलब Trading में बिजी है। डॉजकॉइन का इसमें एक चार्ट बताया गया था इलॉन मस्क ने एडिट करके, इसमें पॉलीटॉपिया, इसके ऊपर भी इनका एक रिप्लाई आया था, मतलब किसी बंदे को उसने रिप्लाई किया था, उसने पूछा था कि आप कौन से गेम खेलते हो, तो इसके ऊपर इलॉन मस्क ने ट्वीट किया था पॉलीटॉपिया। तो इस स्क्रीन पर आप, मतलब इस लैपटॉप स्क्रीन पर आप देख सकते हो डॉजकॉइन का एक चार्ट है जिसमें हमें डॉजकॉइन की जो प्राइस है देखने को मिल रही है। एक बड़ा पंप आया, फिर साइडवेज तरीके से इसकी प्राइस चली और फिर वापस से हमें पंप देखने को मिल रहा है। और इसके अलावा डॉजकॉइन के अलावा उन्होंने एक एडिट करके पॉलीटॉपिया भी लिखा हुआ है और I think पॉलीटोपिया के नाम से कोई टोकन भी है जिसमें हमें अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली थी। कई बार क्या होता है, इत्तेफाक से किसी टोकन का नाम इलॉन मस्क के वर्ड से जुड़ जाता है, या इलॉन मस्क अगर कोई ट्वीट करते हैं उसमें कोई ऐसा वर्ड होता है जिसके नाम पर अगर कोई टोकन होता है, एग्जिस्टिंग टोकन होता है, तो फिर उसमें हमें अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिल जाती है। रिसेंटली अभी जो बेबी डोज वाला ट्वीट था वो तो आप सभी को पता है और इसके ऊपर भी अभी हम बात करेंगे। तो बेसिकली इन्होंने ये इमेज शेयर करी और इनका ये दूसरा अटेम्प्ट था जब वो डॉजकॉइन को थोड़ा पंप कराने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अपने दूसरे अटेम्प्ट में भी वो फेल हो गए। आप सभी को पता है उन्होंने एक बार पहले भी ट्वीट किया हुआ है, ठीक है, can I pay in Doge. तो उस ट्वीट के बाद में भी आ, मुझे अभी एग्जैक्ट याद नहीं है, लेकिन शायद पाँच से लेकर सात सात आठ परसेंट तक की ही डॉज की प्राइस में हमें ग्रोथ देखने को मिली थी और फिर वापस से प्राइस जो है डाउन होना शुरू हो गई थी। तो इनके ट्वीट का भी अभी ज़्यादा मार्केट पर असर हमें देखने को नहीं मिल रहा है, स्पेशली डॉज की प्राइस पर हमें ज़्यादा कुछ असर देखने को नहीं मिल रहा है। और जहां तक मेरा मानना है अब इलॉन मस्क अगर इस माहौल में कोई हल्के फुल्के ट्वीट करेंगे तो प्राइस में ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से लेकर दस परसेंट के बीच में ही हमें इंक्रीमेंट देखने को मिलेगी। ज़्यादा अभी कुछ हो नहीं सकता है because आप सभी को पता है मार्केट जो है अभी अप डाउन तरीके से चल रहा है, एक्यूमुलेशन जोन में चल रहा है। हालांकि ये जरूर हो सकता है बीटीसी जब अप ट्रेंड में आना शुरू हो और उस समय अगर इलॉन मस्क का कोई हल्का ट्वीट भी आए तो उसके बाद में हमें डॉजकॉइन की प्राइस में लगभग दस से लेकर बीस परसेंट के बीच में ग्रोथ देखने को मिले। लेकिन फिर भी यही कहूंगा हल्के फुल्के ट्वीट से अभी डॉज की प्राइस में कुछ हमें ज्यादा उछाल देखने को नहीं मिलेगा। और जब तक या तो वो टेस्ला से जुड़ा हुआ कोई ट्वीट करे या फिर कोई बड़ी अपडेट दे दे तभी कुछ हमें ज़्यादा इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। तो अभी डोज की जो प्राइस है इतना सा है कि भैया हल्के फुल्के हल्के फुल्के ट्वीट से बढ़ने वाली नहीं है, ठीक है। तो डॉज के ऊपर ये हो गई। दूसरी बात करते हैं अभी बेबी डॉज के बारे में। आप सभी को पता है इलॉन मस्क ने जो एक ट्वीट किया था recently, baby doge do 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 baby doge do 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 do, मतलब बेसिकली ये गाना था, बच्चों का गाना है, इसके बारे में हमने डिस्कस करा हुआ है, baby shark do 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 करके, और सबसे ज़्यादा व्यूज़ पाने वाला ये बच्चों का गाना है, ठीक है। तो इस पर कई लोगों ने सोच लिया था कि भाई ये इलॉन मस्क जो है वो बेबी डोज कॉइन को प्रमोट कर रहे हैं। अब यार जितना मैं समझता हूं, जितना मुझे लगता है कि Elon Musk baby Dogecoin को नहीं बल्कि डॉज कॉइन को ही प्रमोट कर रहे थे। हालांकि कई लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बोलते कि भाई तेरे को थोड़ी इलॉन मस्क ने आके बोला है कि भाई वो डॉज कॉइन को नहीं बेबी डोज को प्रमोट कर रहा है, लेकिन हम सभी को पता है यार, हमने इसके ऊपर पहले ही बात करी हुई है कि भाई बेबी शार्क वर्ड के ऊपर एलॉन मस्क ने पहले भी कई ट्वीट करे हुए हैं, दो तीन ट्वीट तो मैंने आपको प्रूफ के साथ बताया हुआ है। तो यही है शायद वो मजाक में या फनी वे में इस तरीके से ट्वीट करे हों डोजकॉइन को थोड़ा सा हल्का सा सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। लेकिन उस ट्वीट का कोई फर्क तो पड़ा नहीं, उल्टा ये जो बेबी डोजकॉइन था उसकी प्राइस में जरूर से एक बड़ा फर्क हमें देखने को मिला। अब हम बात करते हैं जिस तरीके से मीडिया रिपोर्ट्स अभी आ रही है, जैसा आप देख सकते हो रिपब्लिक वर्ल्ड डॉट कॉम की रिपोर्ट है, baby Dogecoin where to buy Elon Musk new favourite crypto currency in India. मतलब ये कह रहे हैं कि भाई ये इलॉन मस्क की नई फेवरेट क्रिप्टो करेंसी है। इसके अलावा न्यूज़ एटीन ने भी इसको कवर किया है, जिस तरीके से आप देख सकते हो, हालांकि इन्होंने ज़्यादा इस तरीके से बताया नहीं, देख सकते हो। अब ये रिपोर्ट भी, एक और रिपोर्ट आप देख सकते हो, ये आई है एनबीटी की तरफ से डॉजकॉइन के बाद अब बेबी डॉज पर आया एलॉन मस्क का दिल। वाह भाई, एक ट्वीट से लगभग दो गुनी हो गई कीमत। इसके बाद एक और जो मीडिया रिपोर्ट आई है इंडिया टुडे की तरफ से आई है, Elon Musk bring new crypto currency baby Doge to spotlight and spotlight and its price double after one tweet. तो ये तो हम मानते चलो उनके ट्वीट के बाद में इसमें बहुत बड़ी हमें ग्रोथ देखने को मिली, या फिर इसकी जो प्राइस थी लगभग डबल हो गई थी, ठीक है। अब कई लोग कमेंट करके बोलते कि भैया हमें इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, ठीक है। तो मैंने इसके ऊपर पहले भी आपको बताया हुआ है कि जितना मैं समझता हूं एलॉन मस्क ने बेबी डॉजकॉइन को नहीं डॉजकॉइन को प्रमोट करा है। अब इस पर भी शायद मुझे कई लोग बोलेंगे, मतलब इस वीडियो पर भी कई कमेंट आएंगे कि भैया बेबी डॉजकॉइन को ही इलॉन मस्क प्रमोट कर रहे हैं और उनका ही ये कॉइन है, ठीक है। और अभी आप देख सकते हो लगभग तिरपन तिरपन परसेंट के आसपास ये ग्रोथ दिखा रहा है, जो कि काफी अच्छी बात है, इतनी ज्यादा ग्रोथ हमें दिखा रहा है इस तरीके के मार्केट में भी, ठीक है। तो बेबी डॉजकॉइन जो है एलॉन मस्क का कॉइन है, ये तो मैं नहीं जानता हूं, लेकिन इसके थोड़े से हम देख लेते हैं, ओवरव्यू कर लेते हैं। बाइनेंस स्मार्ट चेन पर बना हुआ है और जैसा आप देख सकते हो इसकी जो मार्केट कैप है अभी हाल फिलहाल नहीं दिखा रही है, बिकॉज आप सभी को पता है कि ये अभी रिसेंटली ही डेब्यू करा है, ठीक है। इसको आए एक महीने हुआ है, जून में ये लॉन्च हुआ है भाई। और 24 आवर्स की अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं तो वॉल्यूम जो है लगभग 46% डाउन चल रही है। वॉल्यूम में तो गिरावट है लेकिन प्राइस हमें बढ़ती हुई दिख रही है। इसका रीजन आपको समझाने की जरूरत नहीं है कि भैया क्या लोचा है, ठीक है। अगर सर्कुलेटिंग सप्लाई की बात करें कोई डेटा नहीं, मैक्सिमम सप्लाई की बात करें तो कोई डेटा नहीं, लेकिन टोटल सप्लाई का जो डेटा है वो लगभग देख लो कितने जीरो है, आई थिंक तीन छह नौ बारह पंद्रह पंद्रह और सोलह, ये शायद अगर मैं गलत ना हूं तो 420 क्वाड्रिलियन के समथिंग इसकी टोटल सप्लाई है भाई। शिबा इनु है ना जो अपना, उसकी एक क्वाड्रिलियन के समथिंग अभी टोटल सप्लाई है और इसकी 420 क्वाड्रिलियन की टोटल सप्लाई है। और मैक्स सप्लाई का और सर्कुलेटिंग सप्लाई का हाल फिलहाल कोई डेटा नहीं है। और फिर भी मैं आपसे इतना ही कहूंगा, देखो पैसा लगा दिया तो अब ओखली में सर डाल दिया है तो अब क्या कर सकता हूं, जितनी अभी भी आपको ग्रोथ दिख रही है उसमें भी अगर आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो अपने हिसाब से पैसा थोड़ा सा निकाल लेना। भाइयों इस बेबी डॉजकॉइन को आए मार्केट में अभी एक साल भी नहीं हुआ है, एक साल दूर की बात है, छह महीने भी नहीं हुए हैं, अभी इसको एक डेढ़ महीने होने वाले हैं, ठीक है। तो कुल मिला के बात ये है, आप वैसे भी इसमें ज़्यादा अमाउंट नहीं लगाए होंगे, मुझे पता है अच्छे से, ठीक है। लेकिन ये है जिन्होंने लगा दिया है और अभी भी जिनको अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है तो अपने हिसाब से देख लेना। बाकी मैं इसको कतई रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ अभी बेबी डॉज कॉइन को, बिकॉज इसका मुझे अभी कुछ दिख रहा नहीं है। लेकिन फिर भी आपके ऊपर है, आप इसमें बाय करना चाहते हो, सेल करना चाहते हो, वो आपकी पर्सनल होगी, ठीक है। तो अभी मैंने इसको बता दिया कि भाई सर्कुलेटिंग सप्लाई, टोटल सप्लाई, इसका कुछ मुझे दिख नहीं रहा है, टोकन है और 2531वीं रैंक है इसकी। तो मेरी तरफ से तो फिलहाल आपको इसमें बाय नहीं करना चाहिए, फ्यूचर की फ्यूचर में थोड़ा सा देख लेंगे। लेकिन जिस तरीके से अभी मुझे ये दिख रहा है, मैं इसमें ना तो एंट्री लूंगा ना ही मेरे किसी फ्रेंड को रिकमेंड करूंगा, ठीक है। और अगर आपको यार सस्ते कॉइन्स में ही जाना है, ठीक है, कई लोग सोचते हैं कि भाई इनकी जो प्राइस है अभी बहुत ज़्यादा कम है, अगर इसकी प्राइस पचास पैसे, एक पैसे, दस पैसे भी चली जाएगी तो भी मैं बहुत ज़्यादा प्रॉफिट में आ जाऊंगा या बहुत ज़्यादा अमीर बन जाऊंगा। तो भाई इनका देखो कुछ भरोसा नहीं होता। अगर आपको सस्ते कॉइन में ही जाना है ना, देखो मैंने अपना एक इन्वेस्टमेंट प्लान आपको शेयर किया हुआ है, तो उसमें मैंने आपको बताया हुआ है कि सस्ते कॉइन्स में जो, जो मुझे जो मुझे सबसे अच्छा लगता है वो है ट्रोन। पाँच रुपये के आसपास की प्राइस है इसकी और इतनी ज़्यादा प्राइस भी नहीं है। अभी नवंबर में आई थिंक छब्बीस नवंबर के आसपास इनका इवेंट आने वाला है, तो साल के अंत तक ये आपको डेफिनेटली एक अच्छा मुनाफा देने वाला है, ठीक है। तो मैं सस्ते कॉइन्स में से बीटीटी, ट्रोन इनको रिकमेंड करता हूँ। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक क्यों नहीं करते आजकल, वीडियो पर बहुत कम लाइक आते हैं, रीज़न भी बता दिया करो। और कई लोग मुझे नेगेटिव कमेंट करके भी बताते हैं कि भाई ये है वो है, तो देखो यार टाइम लगता है भाई, आपके लिए वीडियो बनाने में टाइम लगता है। हालांकि वो अलग बात है कि हमें इससे कुछ प्रॉफिट होता है, कुछ हमें भी एडसेंस के थ्रू मिल जाता है, लेकिन आप सभी समझो कि एक क्रिएटर को कितनी मेहनत करनी पड़ती है एक वीडियो बनाने में, ये सिर्फ एक क्रिएटर ही जानता है, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, आज तो लाइक करना है, ठीक है। चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्द ही नई अपडेट के साथ, टिल then bye bye.